औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट और शॉकिंग अनाउंसमेंट है जो कि फ़ाइनल टर्म से रिलेटेड है। अभी आप लोग जो हैं रिसेंटली आप लोगों ने मिड टर्म के एग्ज़ाम दिए हैं, चाहे वो बैचलर्स के स्टूडेंट हैं, चाहे मास्टर्स के स्टूडेंट्स हैं, चाहे एमएस है, पीएचडी है, एमफिल है। लेकिन जो यूनिवर्सिटी की लाइफ है आप लोगों को पता है कि इसमें सेमेस्टर सिस्टम बस ऐसे ही गुजरता है। अभी आप लोग मिड टर्म देख के थोड़े से रिलैक्स हो रहे होते हैं कि फ़ाइनल टर्म की जो डेट होती है वो आपके सर पे आ जाती है। तो सेम यही हुआ है अब भी आप लोगों के साथ। सेशन 2022 इस्लामिया यूनिवर्सिटी ऑफ बहावलपुर की तरफ से आज ये नोटिफिकेशन इशू किया गया है कि आप लोगों के फ़ाइनल टर्म जो हैं वो स्टार्ट होने जा रहे हैं बैचलर्स के, मास्टर्स, एमएससी ऑनर्स, एमएस और एमफिल और पीएचडी प्रोग्राम्स। जो सेशन 2022 है, इनकी जो डेट बताई गई है फ़ाइनल टर्म के लिए वो 17 December 2022 सैटरडे से ये स्टार्ट होने जा रहे हैं, जो नेक्स्ट कमिंग मंथ है December में। तो December जो है इस बार आप लोगों के लिए दर्द सर बनेगा। इसके अलावा जो रिज़ल्ट है इसकी डिक्लेरेशन के लिए जो डेट दी गई है वो थर्ड जनवरी 2023 की है, लेकिन रिज़ल्ट की अभी कंफर्मेशन नहीं हो सकती। जिस तरह ADP 4th semester का रिज़ल्ट अभी तक पेंडिंग है, बाकी मास्टर्स के रिज़ल्ट पेंडिंग हैं, तो उसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। उसके लिए आप लोग अभी वेट करें। यूनिवर्सिटी जो है अभी तक अपने पैसे ही बनाने में मसरूफ़ है और एडमिशन्स जो हैं वो किए जा रहे हैं, न्यू एडमिशन्स भी हो रहे हैं। इसके साथ साथ फ़ाइनल टर्म जैसे ही ये ख़त्म होगा, I hope के जनवरी के फ़र्स्ट वीक में नई क्लासेस भी स्टार्ट हो जाएंगी। तो जिन बच्चों ने अभी तक एडमिशन नहीं लिया वो भी इसके अंदर एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकेंगे, चाहे वो बीएस के स्टूडेंट्स हों, चाहे वो मास्टर्स के स्टूडेंट्स हों, चाहे वो एमएस, एमफिल या पीएचडी के स्टूडेंट्स हों, सबके लिए ये एलिजिबल होगा। लेकिन अगर आप किसी भी और यूनिवर्सिटी में मूव करते हैं तो उसके लिए आपके पास कंप्लीट रिज़ल्ट होना ज़रूरी होता है। यही वजह है कि यूनिवर्सिटी, जहाँ तक मुझे समझ आई है, वो ये चाह रही है कि जब तक बाकी यूनिवर्सिटीज़ के एग्ज़ाम्स एडमिशन्स जो हैं वो क्लोज़ नहीं हो जाते तब तक यहाँ पे भी एडमिशन ना किए जाएँ, ताकि बच्चे उनके पास आ सकें। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।